गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम सीखेंगे संयुक्ताक्षर। पेज संख्या है 21, हाँ 21 है। हम्म। संयुक्ताक्षर क्या होता है? हिंदी के ऐसे बहुत सारे अक्षर हैं जो कि दो अक्षरों से मिलकर बने हैं, उनको कहते हैं संयुक्ताक्षर। ठीक है, तो आज करना क्या है, पूरा कीजिए, रंग भरिए और सही उच्चारण के साथ पढ़िए। यानी कि ये हिंदी में कुल मिला के मैं आपको बता दूं कि चार संयुक्ताक्षर है। ठीक है, और उन चारों में से पहला है क्ष, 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 क्ष। मेरे साथ साथ बोलिए, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। ठीक है, तो आपको इसके ऊपर हाथ चलाना है पेंसिल से। वो कैसे करेंगे मैं बता देता हूँ, क्योंकि अपने मर्जी से आप नहीं लिख सकते, इसका एक तरीका है। ठीक है, जैसे ये देखिए, जब भी आपको क्ष लिखना है तो सबसे पहले आपको लाइन खींचना चाहिए, है ना। ये इसके ऊपर ऐसे लाइन खींचिए। ठीक है, उसके बाद यहीं से शुरू करेंगे, ऐसे करके यहां से जाएंगे, ऐसे जाएंगे और उसके बाद यहां से ऐसे और ऐसे। ये हो गया हमारा क्ष। और ऊपर में शिरोरेखा हम कैसे भूल सकते हैं, वो तो देना होगा, है ना। तो ये हो गया हमारा क्ष। ये भी है क्ष और ये भी है क्ष। ठीक है, तो ये हमने लिखा और इन दोनों में आप रंग भरिए। ठीक है, लेकिन उच्चारण भी करना है, उच्चारण कर करके रंग भरना है। ठीक है, इसको रंग करिए, कलर करना है आपको दोनों को। ठीक है, जो भी कलर पसंद है वो आप भर सकते हैं। इसके बाद आते हैं यहाँ पे दूसरा संयुक्ताक्षर कौन सा है, त्र। त्र कैसे लिखेंगे? त्र लिखने के लिए ऐसे, उसके बाद यहाँ से ऐसे और यहाँ से ऐसे, इसके ऊपर आपको हाथ चलाना है और उसके बाद यहाँ से ऐसे। ठीक है, ये है हमारा त्र। इन दोनों में भी रंग भरना है और जैसे जैसे आप रंग भरेंगे आपको बोलते भी जाना है त्र, त्र, ताकि आप उसका उच्चारण सीख सके, उच्चारण। ठीक है, अब आते हैं यहाँ पे ज्ञ। ज्ञ कैसे लिखेंगे? ज्ञ लिखने के लिए भी सबसे पहले हमें ये लकीर खींचनी है, इसको खड़ी पाई भी कहते हैं। ठीक है, एक लकीर खींचेंगे पहले यहाँ से, उसके बाद हम यहाँ से जाएंगे इसके ऊपर ऐसे, यानी कि आपको भी हाथ मेरे साथ साथ चलाना है। ठीक है, उसके बाद हम यहाँ से आएंगे ऐसे ऐसे। ये हो गया हमारा ज्ञ।
और शिरोरेखा। ठीक है, ये हो गया हमारा ज्ञ ज्ञ ज्ञ। उच्चारण कीजिए और इन दोनों में भी रंग भरिए। इसके बाद आते हैं यहाँ पे, ये क्या है? श्र। फिर से बोलिए श्र। इसको लिखने के लिए हम ऐसे आएंगे, ऐसे, और लाइन खींचने के बाद फिर ये यहां से हम शुरू करेंगे ऐसे, और फिर यहां से ऐसे, और ऊपर में शिरोरेखा। ठीक है, ये हो गया हमारा श्र श्र श्र। इन दोनों में रंग भरिए और इसके ऊपर हाथ चलाइए। ठीक है, इसके बाद जैसा कि मैंने बताया कि यह संयुक्ताक्षर है, हिंदी के चार संयुक्ताक्षर हैं, क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। अब इनसे कौन कौन से शब्द बनते हैं वो यहाँ देखते हैं। ये देखिए, ये है क्षत्रिय, पत्र, ज्ञानी और श्रीमान। ये है ना क्ष, इससे बनता है क्षत्रिय। ये है त्र, इससे बनेगा पत्र। ये है ज्ञ, ज्ञ से बनेगा ज्ञानी और श्र से श्रीमान यानी कि मिस्टर। आइए बनाते हैं। ये हो गया हमारा क्षत्रिय। अब पत्र, पत्र यानी कि लेटर। पत्र हमारा ऐसे हो गया। हालांकि बुक में उन्होंने थोड़ा सा घुमाया, वो भी आप कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी लिख सकते हैं। यहां पे आते हैं, ये क्या है? ज्ञानी। ज्ञानी और ये श्रीमान। ठीक है, अब यहां ध्यान से देखिए, ये है क्ष, इससे हमने लिखा क्षत्रिय, त्र, इससे लिखा पत्र, ज्ञ, ज्ञ से ज्ञानी, ज्ञ आ की मात्रा ज्ञानी ज्ञानी, और यह है श्र, श्र से श्रीमान यानी कि मिस्टर, ज्ञानी मतलब विद्वान। ठीक है, तो इस तरीके से आपको समझ में आ गया होगा और आज के लिए इतना ही।